If 12 men and 16 boys can do a piece of work in 5 days and 13 men and 24 boys can do it in 4 days, how long will 7 men and 10 boys take to do it? देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि 12 men और प्लस 16 boys किसी काम को मिलकर कितने दिन में करते हैं? 5 डेज में। और दूसरा सेट ऑफ वर्कर 13 men और प्लस 24 boys इस काम को कंप्लीट करते हैं 4 डेज में। तो अज्यूम कर लो कि ये सेम work W पे काम कर रहा है। अब यहाँ पे एक चीज डिफरेंट है नॉर्मल क्वेश्चन से। यूजुअली वर्कर एक होते हैं नॉर्मल क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में टू टाइप्स ऑफ वर्कर है और एवरी डे 12 मेन और 16 boys है। तो अगर हम 5 डेज की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ मेन कितना रिक्वायर्ड होगा इस काम को कंप्लीट करने के लिए? 12 12 12 इस तरह से 5 डेज में, तो 12 इंटू 5 60 मेन। नाउ साथ में 16 boys भी है एवरी डे, तो 16 boys 16 boys इस तरह से 5 डेज अगर हम काउंट करेंगे तो टोटल boys कितना रिक्वायर्ड हुआ होगा? 16 into 5 that imply 80 boys. और इस वर्कर के कॉम्बिनेशन ने इस work को कंप्लीट किया है। नाउ अगर हम सेकेंड केस को देखते हैं तो यहाँ पे 13 men 13 men 13 men कितने दिन तक काम किया है? 4 डेज तक। तो टोटल नंबर ऑफ अगर मैन का रिक्वायरमेंट को अगर हम काउंट करें तो वो कितना हो जाएगा? 13 into 4 that imply 52 men. और साथ में नंबर ऑफ boys कितने चाहिए होंगे? 24 24 24 24, तो 24 into 4 that imply 96 boys चाहिए होगा। और इन दोनों ने कौन सा काम किया है? सेम work काम किया है। तो इन दोनों का जो एफिशिएंसी होगा, जो फर्स्ट ग्रुप ऑफ वर्कर्स है और सेकंड ग्रुप ऑफ वर्कर्स है, इस दोनों की एफिशिएंसी आपस में क्या होगी? इक्वल होगी। तो अगर हम इन दोनों को इक्वेट कर दें तो यहां पे क्या मिलेगा बच्चों? 60 men plus 80 boys is equal to क्या मिल जाएगा? 52 men और प्लस 96 boys। अगर आप इसको लेफ्ट साइड में ले जाओगे तो यहां पे मिल जाएगा 8 men और इसको अगर आप राइट साइड में ले जाओगे तो यहां पे मिल जाएगा 16 boys। That imply one man का जो एफिशिएंसी होगा, जो काम करने का रेट है, वो 2 boys के क्या है? इक्वल है। ये आपको मिल गया। नाउ क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि 7 men और 10 boys इस काम को कितने दिन में करेंगे? तो यहां 7 men है और साथ में क्या है आपको 10 boys है। आपको पता है 7 men किसके इक्वल होगा? 14 boys के, और 10 boys ऑलरेडी पहले से है। तो दोनों का अगर आप सेट ऑफ कॉम्बिनेशन में चेंज करोगे boys के टर्म्स में तो टोटल मिल जाएगा 24 boys। ठीक है, अब आप यहाँ पे कोई भी एक इंफॉर्मेशन का हेल्प ले लो। जैसे अगर आप इस इंफॉर्मेशन का हेल्प लोगे तो यहाँ पे क्या लिख सकते हो बच्चों? 13 men किसके इक्वल होगा? 26 बॉयज के। तो 26 बॉयज और plus 24 boys means 50 boys इस काम को कितने दिन में करते थे? 4 डेज में। और अब आपसे पूछ रहा है कि 24 बॉयज इस काम को कितने दिन में करेंगे, तो सिंपली क्या लिखोगे, 24 बॉयज इंटू मान लो डी डेज में करते हैं, तो यहां से आपका बॉयज से बॉयज कैंसिल हो जाएगा, तो सिंपली आपको आंसर क्या मिलेगा, 200 डिवाइडेड बाई 24, और ये आएगा डे। 8 से 3 और 8 से ये 25, that imply 8 1 by 3 days. So हमारा आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी। यहां पे अगर किसी बच्चों को मन में डाउट है कि हमने बॉयज मेन को बॉयज में चेंज किया है, अब बॉयज को मेन में भी चेंज कर सकते हो। यहां पे कह रहा था 7 मेन और साथ में था 10 बॉयज, ठीक है। आपको पता है 1 मेन 2 बॉयज के था, तो 10 बॉयज कितने मैन के इक्वल होगा, 5 मेन के। तो यहां से 7 मेन और ये 5 मेन, तो ये मिल जाएगा आपको 12 मेन के। अब कोई भी एक कंडीशन का यूज कर लो, यहां से अब इस बार सेकंड कंडीशन को यूज कर लो। तो यहां पे क्या कह रहा था कि 12 मेन और 16 बॉयज, तो 16 बॉयज किसके इक्वल होगा, 8 मेन के। तो 12 मेन और 8 men, that imply 20 man किसी काम को कितने दिन में करते थे, 5 डेज में। अब आपके पास कितने हो गए हैं, 12 मेन, और आपको डे निकालना है तो डी लिख लो। सो आंसर डी यहां से भी कितना आएगा, 100 बाई 12, और ये आएगा डे से सोनो। इसको आप डिवाइड करोगे तो 4 से ये 3 एंड 4 से ये 25, तो यहां से भी डी का वैल्यू किसके इक्वल होगा, 8 1 बाई 3 डेज। तो आप किसी को भी चेंज कर सकते हो, answer will be the same.